LibreOffice Draw में Working with Objects पर स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है। इस टुटोरियल में हम सीखेंगे कि Grids और Guidelines प्रियोग करके Objects को कैसे रिस्थित करते हैं, Snap Functions को कैसे प्रियोग करते हैं, Lines और Arrow Heads को कैसे Customize करते हैं, आप यह भी सीखेंगे कि Objects को Duplicate यानि प्रतिलिपी कैसे बनाते हैं, Objects को कैसे ठीक से Resize करते हैं, Objects को कैसे वित्रित करते हैं, Objects को कैसे संयुक्त करते हैं, मिलाते हैं, घटाते हैं और पतिछे दित करते हैं। अपने Operating System की तरहां हम Ubuntu Linux version 10.04 और LibreOffice Suite version 3.3.4 प्रियोग कर रहे हैं। Grids क्या होते हैं? Grids, Objects को सही से Draw Page पर स्थित करने में मदद करते हैं। अब Root Map फाइल खोलते हैं जो Desktop पर Save की थी। पिछली टुटोरियल्स में हमने Sun Shape में Grids प्रियोग किये थे। आप विस्तार में Grids के बारे में सीखते हैं। Main Menu से View चुने और Grid पर क्लिक करें। फिर Display Grid पर क्लिक करें। Draw Page, Chatage और उर्दवाधर Dotted Lines से भरा है। ये Grid बनाती हैं। ये Grids केवल प्रदर्शन उद्देश के लिए हैं। ये Print नहीं किये जाएंगे। हम Grids के Size को Customize कर सकते हैं। यानि जरूरत के अनुसार उन्हें छोटा या बढ़ा कर सकते हैं। Main Menu से Tools चुने और Options पर क्लिक करें। आप Options डालोग बॉक्स देखेंगे। LibreOffice Draw पर क्लिक करें। और Grid चुने Resolution में नेम्न वेल्यूस प्रविष्ट करें। Horizontal 7 cm, Vertical 5 cm, Subdivision Grid में Spaces की संख्या निश्चित करता है। अब Subdivision Values प्रविष्ट करते हैं। Horizontal 3, Vertical 4. अब Synchronize Axis विकल्प को अंचेक रहने दें। OK पर क्लिक करें। Draw पेज को देखें। Grid में प्रत्यक बॉक्स के Size को देखें। अब उन Spaces को गिनते हैं जो हमने Subdivision में Set किये। शैते जिस्थती में 1, 2, 3 Spaces हैं और उर्धवाधर जिस्थती में 1, 2, 3, 4 Spaces हैं। अब Guides के बारे में सीखते हैं। Guides क्या होते हैं। Guides Objects के किनारों की सहायक लाइने ये विस्तारण होते हैं, जो दिखती हैं जब यह Move होता है। आब Guidelines को सक्षम करते हैं। View चुने और Guides विकल्प चुने। अब Display Guides विकल्प पर क्लिक करें। Main Menu से Tools पर और Options पर क्लिक करें। Options डायलग बॉक्स दिखता है। Buy Panel से LibreOffice Draw के आगे छोटे काले त्रिभुज पर क्लिक करें। View पर क्लिक करें। Dying Panel से Guides When Moving चुने इस तरह से जब Objects Move होते हैं तो आप Guides देख सकते हैं। OK पर क्लिक करें। अब पार्क को थोड़ा सा दाई तरफ मूव करते हैं। जब पार्क मूव होता है तो आपजेक्ट के किनारों की विस्तारान लाइने दिखती हैं। ये Guidelines हैं। Snap Lines क्या होती हैं। Snap Lines एक छेत्र जो परिभाशत है उसमें दो या अधिक Objects को स्थित करने में हमारी मदद करती हैं। Snap Lines और Snap Points यूजर द्वारा बनाए जाते हैं। Snap Lines उर्दवाधर रूप से और Shattage रूप से रन होती हैं। और Daged Lines की तरह दिखती हैं। आपको Snap Lines बनाने से पहले Snap Lines Options को सक्षम कर लेना चाहिए। Draw Page पर जाएं। Context Menu के लिए Right Click करें और Snap Lines चुने। अब सारे तीनों विकलपों पर क्लिक करें। Snap Lines Visible, Snap To, Snap Lines, Snap Lines To, Front Snap Lines जो हम बनाते हैं अब दिखाई देंगी। अब Snap Lines प्रियोक करके एक छेत्र परिभाशित करते हैं, जो नक्षे के Objects को अपने अंदर समाविष्ट करें। जैसे की स्लाइड में दिखाया गया है। माउस करसर को उर्दवादर रूलर के उपर मूफ करें। माउस के By Button को दबाएं। आप देखेंगे की करसर की शेप अब Two-Sided Arrow की तरह हो गई है। माउस को Draw Page की तरफ खीचें। आप एक Dotter Line देखेंगे। माउस बटन को न छोड़ें। By Mouse Button को पकड़े हुए, Dotter Line को पेज तक खीचें। अब माउस बटन छोड़ें। क्या आप Line देख सकते हैं। यह वो Snap Line है। सबसे नीचे की लिमिट बनाने के लिए बस Line को पेज में नीचे खीचें। आप उस छेतर को परिभाशित करने के लिए तीन और Snap Lines बनाते हैं। जो नक्षे को अपने अंदर रखे। हमने शैतेज और उर्दवाधर Snap Lines बना ली हैं। अब आप इन Snap Lines के साथ Objects को इस्थित कर सकते हैं। आप अवश्य ही जितनी Snap Lines चाहते हैं बना सकते हैं। शैतेज और उर्दवाधर Snap Lines ग्राफ पर X और Y Axes की तरहां कारे करती हैं। इन दो Axes में आप Objects को ठीक से इस्थित कर सकते हैं। आप Objects को ठीक से इस्थित करने के लिए Snap Function के साथ Grid Lines को प्रयोग कर सकते हैं। आप Snap to Grid भी प्रयोग कर सकते हैं। Grid Points पर ठीक से Object को स्थित करने के लिए। Snap to Snap Lines भी प्रयोग कर सकते हैं। Snap to Page Margin भी प्रयोग कर सकते हैं। Page Margin पर Object को ठीक से स्थित करने के लिए। इस टूटोरियल को रोकें और यह नियतकारे करें। सारे Grid विकल्पों का Unvision करें। जाजें कि क्या होता है जब आप snap to grid, snap lines और page margins करते हैं। अब school campus के आगे इस lake के आकार के जैसे ही एक और lake जोड़ते हैं। ऐसा करने के लिए duplicate विकल्प प्रेयोग करते हैं। अब lake चुनते हैं, main menu पर जाएं, edit चुनें और duplicate पर click करें। duplicate dialogue box दिखता है, number of copies में value 1 प्रविष्ट करें और ok पर click करें। lake की प्रतिलिपी बन गई है। अब lake को खींचते हैं और school के पास लाते हैं। जरूरत के अनुसार objects किसी भी नाप में सही से resize किये जा सकते हैं। अब इस सही नापो को प्रयोग करते हुए और इस slide में दिखाए गई की तरहां घर की आकरती को बदले। अब इसे समान उचाई और चोडाई देते हैं और इसके कोनों को तिर्चा करते हैं और इसे घुमाते हैं। पहले Home चुने Context Menu के लिए राइट क्लिक करें और Position and Size चुने। Position and Size डालोग बॉक्स दिखता है। Position and Size टैप पर क्लिक करें। Size में Width और Height दोनों छेत्रों में Value 3 प्रविष्ट करें। फिर Rotation टैप पर क्लिक करें। एंगल छेत्र में Value 10 प्रविष्ट करें। Slant Angle शेत्र में 5 डिग्री प्रविष्ट करें। OK पर क्लिक करें। हमने घर को फिर से डिजाइन कर दिया है। इस टुटोरियल को रोकें और ये नियस्कारे करें। Drawing Toolbar प्रयोग करके विविद आकरतियां बनाएं। Distribution विकर प्रयोग करने के लिए हमें कम से कम तीन अबजेक्स चुनने जरूरी हैं। पहले Residential Complex, Parking Lot और Commercial Complex चुने। अब सारे अबजेक्स को कवर करते हुए, Select Arrow को खीच कर उनका समहू बनाएं। अब Right क्लिक करें और Distribution चुने। Horizontal में Right चुने और OK पर क्लिक करें। Object के दाएं किनारे समान रूप से वित्रित किये जाएंगे। Distribution विकल्प Object को उर्दवादर और शैतिज रूप से वित्रित नहीं करता है। Horizontal Distribution विकल्प नेमन को वित्रित करता है दाएं और बाएं किनारों को, शैतिज केंदरों को और Objects के अंतराल को। Vertical Distribution विकल्प नेमन को वित्रित करता है उपरी और निचले किनारों को, उर्दवादर केंदरों को और Objects के अंतराल को। अब इस नक्षे के लिए अपने खुद की line style बनाते हैं। Main menu से format चुने और line पर क्लिक करें, line dialogue box दिखता है, line styles पर क्लिक करें, line styles में 3 dashes and 3 dots विकल चुने, type छेतर को ऐसे ही छोड़ दें, नंबर में 10 और 5 प्रविष्ट करें, length में 8%, add पर क्लिक करें, my line style नाम प्रविष्ट करें, ok पर क्लिक करें, दोबारा ok पर क्लिक करें, अब इस arrow को चुने, right क्लिक करें और line चुने, line dialogue box दिखता है, line tab पर क्लिक करें, style drop-down box पर क्लिक करें, अब ये नया style दिखाता है, जो बनाया गया था, इसे चुने और ok पर क्लिक करें, हमने एक नई line style बना ली है, अब school campus के बाईं तरफ एक छोटा सा stadium बनाते हैं, drawing toolbar से basic shapes पर क्लिक करें और circle चुने, अब इसे draw page में प्रविष्ट करें, वरत्य की outline my line style के तरह की है, इसके अंदर stadium टाइप करें, आब objects को सयुक्त करना, मिलाना, घटाना और पतिछेद करना सीखते हैं, objects का समु बनाने और सयुक्त करने में क्या अंतर होता है, जब objects का समु बनाया जाता है, तो केवल कई सारे objects एक साथ रखे जाते हैं, जब objects सयुक्त होते हैं, तो नया object बनता है, हम इन विकल्पों को दिखाने के लिए तीन objects प्रियोग करेंगे, पहले draw file पर एक नया page जोडते हैं, अब drawing toolbar से एक व्रत बनाते हैं, basic shapes पर click करते हैं, और circle चुनते हैं, draw page में mouse को move करते हैं और इसे नीचे खीचते हैं, अब एक दूसरा object diamond बनाते हैं, drawing toolbar से basic shapes पर click करें और diamond चुने, cursor को draw page पर move करें, इसे नीचे खीचे और menu bar से area style, filling, drop down, button चुने, और red 3 रंग चुने, तीसरा object rectangle बनाएं, और object को green 6 रंग दे, shift key को पकड़ कर तीनों objects को चुने और प्रत्तेक object पर click करें, context menu के लिए right click करें और combine पर click करें, एक नया object बन गया है, ध्यान दें कि नया object उस object का रंग लेता है, जो आखिरी है और पीछे है, अब एक साथ ctrl z कीज को दबा कर इस क्रिया को undo करते हैं, आकरती को दुबारा चुने और context menu के लिए right click करें, shapes चुने और merge पर click करें, एक अन्य नई आकरती बन गई है, याद रखें कि इन functions के साथ आप जितना परिक्षन करेंगे, उतना ज्यादा ही आप सीखेंगे, हम इस tutorial के अंत में आ गए हैं, इस tutorial में हमने सीखा, objects को ठीक से align करने के लिए, grids, guides और snap lines का प्रियोग कैसे करते हैं, आपने objects को duplicate यानि प्रतिलिपी बनाना, resize करना और वित्रित करना भी सीखा, हमने नई line styles भी बनाए और सीखा कि निम्न प्रियोग करके नए objects कैसे बनाते हैं, संयुक्त करना, मिलाना, घटाना, प्रतिछेद करना, निम्न लिंक पर upload वीडियो देखें, यह spoken tutorial प्रोजेक्ट को सारांचित करता है, अच्छी bandwidth ना मिलने पर आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं, spoken tutorial प्रोजेक्ट टीम, spoken tutorials का उप्योग करके कारेशालाई चलाती है, ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को प्रमान पत्र देते हैं, अधिक जानकारी के लिए क्रपया spoken-tutorial.org पर लिखें, spoken tutorial प्रोजेक्ट, talk to a teacher प्रोजेक्ट का हिस्सा है, ये भारत सरकार के MHRD के ICT के माधिम से राश्ट्रियस आक्षरता मिशन द्वारा समर्थित है, इस मिशन पर अधिक जानकारी spoken-tutorial.org slash nmeict-intro पर उप्लावद है, IIT Bombay से मैं शुर्तियार आपसे विधालेती हूं, हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद.